मुझे भी स्वाव है, पहले चरण में पीमसी कॉंग्रेट जैसे जो दल जो फ्रस्ट रांड हुआ ना, पहले चरण में जो दल पस्त हो गए थे, अब आज दूसरे चरण में त्वस्त हो जाएंगे. इसलिए माल्दा में पी हर तरफ यही कुछ है, फिर एक बार, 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 आबार एक बार, आबार एक बार, आबार एक बार, साथ्यों एक समय था जब बंगाल पूरे दोस्ट के विटास का नित्रुत्व करता था चाहे सामाजिक सुधार हो तो बंगाल का नित्रुत्व वैज्यानिक प्रज़ती हो बंगाल का नित्रुत्व फिलोसफी की प्रज़ती हो बंगाल का नित्रुत्व अच्यात्म में प्रज़ती हो बंगाल का नित्रुत्व देश के लिए बलिदान दे रहा हो बंगाल का नित्रुत्व यानि जीवन का कोई ऐसा पहलू नहीं था जिसका नित्रत्वा हमारे पंगाल ने लग किया हो लेकिन पहले लेट वालों ने और फिर टी एमसे वालों ने उनके इस शासन ने मंगाल की इस महानता को चोट पहुचाई मंगाल के सम्मान को चूर चूर कर दिया विकास को रोग लगा दी टी एमसे के राज में मंगाल में एक भी चीच चलती है हजारो करोड के स्कैम सारदाचिट फंड स्कैम रोज वेली ठीट फंड कैम पसूत तसकरी गोटा रा नगर पालिताए निवती गोटा रा राशन गोटा ले कोईला तसकरी गोटा रा गोटा ले एमसे करती है और भुटान ये पंगाल की जन्ता को परता है ऐसा कोई काम नहीं है जो बंगाल में बिना कट कमिशन के होता हो यहां तक ही इन्हों ने किसानों तक तो नहीं छोड़ा हमारे किसान भाई मंडी में एक पिंटल गेवू बेटने जाते है तो इसका एक बड़ा हिस्सा बिचोली एक खा जाते है साथियों टी-एम से ले यहां हुआओं के धविच्छ के साथ लगातार खिलवार किया है इन्हों ने इतना बड़ा सिख्षा गोटाला किया 26,000 परिवारों की रोजी रोजी ठप्थ हो गई और कर्ज लेकर के पैसे लाकर के जो टी-एम सी वालों को दिये थे वो दोज भी इन हमारे गरीब बंदू पहन के सर पे मर गया जब भी दूजी की सरकार है जो पेंदर सरकार में पूरी पार दर्सिता से युवाओं को लोकरी दे रही है हमने मुद्रा युजना स्टार्टप इंडिया अभियान कौशल विकास अभियान से युवाओं का सामर्थ और बढ़ाने के लिए काम किया है बीजे की सरकार की नीतियों से देश में नए नए सेक्टर बन रहे हैं ज़ा युवाओं को ज़्यादा से ज़्यादा आउसर मिल रहे हैं लेकिन मंगाल मैं एमसी ने युवाओं के विकास के सारे दर्वाजे बंद कर रखे हैं साथ्यों मंगाल रामकस्टा परम हाउस स्वामी पिवेकाना नेता जी सुभास गुर्बे उत्रगोर डॉक्तर मुखर जी की धर्थी है मैं अपने मंगाल को ऐसे ही पिछरते हुए नहीं देख सकता TMP जैसी प्रस्ट पार्टी के पावजूद केंदर की PGP सरकार बंगाल के विकास के लिए पूरी शक्ती से काम कर रही है बाज़ता सरकार की होजना की वज़े से आपको मुद्व राशन मिल रहा है साथ लूँ साथ लूँ साथ लूँ साथ लूँ यह आपका उच्छा यह आपका प्रेम मेरे सर आखों पर आप इतना प्यार दे रहें इतना प्यार दे रहें ऐसा लगता है या तो पीछले जनम में मैं बंगाल में प्रदा हुआ था या तो अगले जनम में बंगाल की किस मा के जोट से प्रदा होने वाला हुआ शायद इतना प्यार कभी नसीब नहीं होता वाई दोस्तों लोगों दो तक गूत में खड़े हैं मैदान छोटा पिरगा हमारी ववस्ता ठोटी पिरगा आपको तकलिप हो रही है ये खूत में सब्स णत्रह और उनको तकलिप हो रही है ये जो आपको तकलिप हो रही है न इसके लिए मैं आपकी छमा मांगता हूँ लेकिन जो प्रूप में तप रहे हैं उनकों मैं कहता हूँ आपकी ये तपस्या मैं बेकार नहीं जाने दूँगा आप जो ये तप में तप रहे हैं मैं जिकास करके आपके इस प्यार को लवतांगा अब मेरी प्रांथना है अगर अगर आप शांती से सुनोगे तो मैं दो चार बाते आपके बता सकता हूँ बताओ आप इजाज़ें दें तो बताओ क्योंकि आपका उच्वा इतना है कि पीछे सुनना ही मुश्किल हो रहा है तो बताओ मैं आप शांत रहेंगे पत्ता बंगाल के पचाक लाग से जादा किसानों के खाते में सीधे आथ हजार करोड रुपियें पीएम किसान सम्मान लुपी के भीजे गए हैं लेकिन टीमसी सरकार को देखिए वो आपको लूपने का कोई मुखा छोड़ती नहीं है मैं केंद्र से बंगाल की विकास के लिए यहां की सरकार को जो पैसा बेचता हूँ वो टीमसी के नेता, मंद्री, तोलाबाच मिलकर खा जाते हैं जो योजना है, मैं सीधे लागू करने की कोशिश करता हूँ उसे भी टीमसी सरकार लोग देती है इन्हों ने बंगाल के लोगों को पाँच लाख रुप्य तक के मुक्त इलाज देने वाली हमारी आईशमान योजना को रोप रखा है अभी भाजपाने हर भुजूर को पाँच लाख रुप्य तक के मुक्त इलाज का इलान किया है लेकिन बंगाल के खुजूर को इस हुजना का लाख भी ये टीमसी वाले नहीं लेने देंगे सर्टीमसी सरकार उसको लाखुम नहीं होने देगी है टीमसी को आपकी चिंता से आपकी परिसानियों से कोई लेना देना नहीं है ये चाहते हैं कि बंगाल में बंदे भारत ट्रेने भी ठप हो जाएं हम कहते हैं कि हमारे मालजा के किसानों का आम और मालजा के किसानों का मखाना पूरी दुनिया में फिमत है उनकी आमद नहीं बढ़ें उन्हें जादा पैसा मिलें इसके लिए हाँ फूर्पोसे से इंडस्ट्री लगाएंगे E.M.C. कहती है उसमें हमें हमारा कज मिलना चाहिए साथो मा, माटे, मानुस की बात कहकर सब्ता में आई E.M.C. ने सबसे बड़ा जुष्वाजाद यहां की महलाओं से किया है जब बीजेश्टी सरकार ने मुस्लिम बहनों को अच्छा चाह से बचाने के लिए तीन तलाग खत्म किया तो E.M.C. ने इसका जिरोध किया संदेश ठाने में महलाओं पर इतने अमानुय अत्याचार हुए और E.M.C. सरकार आखिर का मुस्ट्य आरुपी को बचाती रही यहां मालगा मैं भी महलाओं के साथ शर्मसार करने वाली जटा गटी लेकिन E.M.C. सरकार चुप रही जब कि B.J.P. सरकार महलाओं के मान मर्यादा इच्चत के लिए काम कर रही है B.J.P. सरकार ने बंगार में अक्सिलाग से ज़्यादा सोचावई बना कर दिये जिसका सबसे ज़्यादा गट महलाओं को हुआ है मंगार की करूप सबाद करो माता ओ बहनों को उदुला का गैस कनेक्शन मिला है यहाँ P.M. आवाद के जो हजारों गर दिये गए उनमें से जादा गर महलाओं के हुए नाम है तहली भाराद उनके नाम के संपत्ति हुए है अमारी सरकार बेन और बेटियों के लिए हर स्थर पर नए अवसर बना रही है उन्हें सज़त कर रही है साथ वो T.M.C. और कॉंग्रेस यहाँ आपस में जगरे का दिखावाद जरूर करती है लेकिन सच्चा यह है कि दोलों के विचार और आतार ब्यावार एक जैसा है T.M.C. और कॉंग्रेस की जोड़े रखने का सच्च बड़ा चुम्दत है तुस्ट्री कराण तुस्ट्री कराण के लिए यह दोलों पार्टिया कुछ भी कर सकती है तुस्ट्री कराण की खातिरे लोग देश हिप के लिए किये वे हर बेरे को बापक पलटना चाहते इंडी गड़न्दवानियार कहते हैं यह कश्मीर में आर्टिकल 370 फुर बहाल करेंगे तुस्ट्री कानुन को रज कर देंगे आप मुझे बताईए बटवारे से पैदा हुए पेशों में जहां हिंदू, सी, इसाई, बोटर्ग के लोगों पर जुल्म डाये जाते हैं जहां उनको धर्मानतन के लिए मजबूर किया जाता है जिनके आस्ता कलो मंदिर गुर्गार चर्क दोस्त कर दिये जाते हैं जिनकी बहन देटियों का जबरन शाजी करके उनका गामानतन करवा दिया जाता है आप फुर वो कहां जाएंगे इसमें बहुत बड़ी संख्ञाम है हमारे चलीद भाई जहन है तुस्ती करण के लिए T.M.C. कॉंगे जिने भी ठुकड़ा जया चाहती है C.A. नागरिटा चिनने का नहीं बलकि नागरिटा देने का कानूल है लेकिन फिर में T.M.C. लगाता जिद मुलकर का फ़प बला रही है यही इन लोगों की सोच है साथ को मैं आपको इंडी गड़ बनन की लिए और खतरना के राजे के बारे में बताना चाहता हूँ इंडी गड़ बनन वाले महिलाओ आदिवाश्यों और जरीड़ों के खलाब एक खतरना कानून बना कर लेकर आने चाहते इस कानून मैं महिलाओं का मंगल सुत्रा आदिवासी महिलाओं के गहने और किसी की प्रॉपर्टी चांच कराने का ये कॉंग्रेस वालों ने एलान किया है इसके लिए कॉंग्रेस के सहजादे विदेश से आई एक्सरे मशिल लाए है वो प्रॉपरे देश में सब का एक्सरे कर देंगे कॉंग्रेस का इरादा है कि जिसके पाँच इतना पैसा सोना चांड़ी होगा जमीन होगी सब पर कब्चा कर लिया जाएगा अगर उसका एक हिस्सा जिरूप अपने वोट बैंक को दे रही है एक कॉंग्रेस में गोसरा किया है लेकिन मज़ा देखिए टी एमसी वाले भी उसके खिलाप एक शब्दा नहीं बूलते है टी एमसी वाले चुप चाप कॉंग्रेस के जेज दिन्दा को मां रहे करके समर्चन कर रहे हैं आप देखिए एमसी और कॉंग्रेस में तुष्टी करण का कैसा कॉंपिडिशन चल रहा है एमसी संकार मंगला मंगला देशी बूस्पेजियों को लाकर बसाने का काम करती है इन बूस्पेजियों को आपकी जमेन खेट पर कभ़्या करवाती है और कॉंग्रेस आपके संपत्ति ऐसे गोडमेंट में बाटने की बात कर रही है साथ यों कॉंग्रेस तो आपके नहीं रहने के बाद आपकी संपत्ति पर भी 55-60 टैक्ट लगाने की योजना बना रही है यानि आपके जीवन पर की कमाई आपके बाद आपके पेटे पेटियों को नहीं मिलेगी उसमें से आधिर से ज़्यादा कॉंग्रेस सरकार जब्त कर लेगी और संपती जाएगी कहां? कॉंग्रेस के वोट्वेंग के पास कॉंग्रेस के ठोर मिलों को जानने के बाद पुरा देट कह रहा है कॉंग्रेस की लोट जिन्दिकी के साथ भी और जिन्दिकी के बाद भी कॉंग्रेसेर लोट बैंचे थातार समयो मोरे जादार परेऊ साथि रो हो कॉंग्रेस पर्टी स्थी एंस्थी और उबीजी के आरक्षन पर भी बडा जाता जाम ले की पहरी कर रहे है कॉंग्रेस कांपी पहले वीभी अस्थी के आरक्षन पर में सारे मुस्व सब्सक्राइब करना चाहती है क्या चाहिए को काम्याब होने देंगे साथ्यों आपका एक बोट विक्सित भारत विक्सित बंगार के सपने को पूरा करेगा माल्दा उत्तर से दीजे दुष प्रत्या से और लोग सबामे मेरे बहुत अच्छे साथी सुमान खगेन मुर्ग मुर्वजी और माल्दा बच्छिन से सुधुपा मित्रा चौबरी जी जिसको आप मिर्भया दीजी के नाम से जानते हैं यह हमारे दीजी और हमारे मुर्वजी साथ मैं को इनको आपका एक एक वोट जो देंगे ना यह आपका वोट सीधा सीधा मुर्वी के खाते में जाएगा मेरा अनुरूद है यहां से जाकर के हर परिवार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्